पूजा पाठ अब शुक्कार में ताली बजाकर स्वागत किया जाता है वो भगवान को प्रसंद किया जाता है यह ताली की शुरुवात कब से हुई आईए उत्के पंडित से जानते हैं ताली नाद ब्रह्म है ताली की सुरुवात सनातन धर्म में अनेको पुराण है उसमें नरसिंग पुराण में वर्णन आता है कि भगवान विष्णू को प्रसंद करने के लिए बहुत प्रकार के प्रयास किये जाते थे और हिरन्यकश्चपू के दवारा विरोध किया जाता विरोध और प्रयास दोनों जब आपस में टकराते थे तो भगवान को प्रसंद होना ही पड़ता है एक बार की बात है भग्त्य प्रहलाद भगवान को प्रसंद करने के लिए ओम नमो नारायन इस मंत्र का उच्चारण कर रहे थे और इतने मगन हो गए कि अपने दोनों हा लगने लगा कि यह क्या हो रहा है सब विश्मित हो गए कि यह किसकी भक्ति है जिस्ते की भगवान स्रीहरी का सिंगासन दोल उठा और भगवान उसके भजन के लिए प्रसंद हो करके उसके समस्त्र कष्टों का निवारन करते थे कभी पहारों से गिराया जाता तो उसको हतेली में जहल लेते यह सब ताली नाद और मंत्र नाद इन दोनों की शक्ती का प्रभाव है तभी से भजन में, कीर्टन में ताली सेवा का कारी प्रारंब हुआ इसलिए हम सभी भगवान की आज़्टी में, भगवान के कीर्टन में, भगवान के भजनों में ताली नाद करना चाहिए इसी तालीनात के प्रभाव से भगवान स्री हरी का नरसिंग अवतार हुआ और हिरन कश्यकु का वद करके भगवान ने प्रहलाद को अपनी गोद में बिठा कर पिता तुल्य लाड किया और समस्त संकटों से निवारन करके उसको दिव्य सिंगासन पर विराजित कर दिया यह ताली नात का प्रभाव है हम सभी को ताली नात करना चाहिए